बच्चो सौगत है आपका एन आर पी एस स्कूल की ओनलाइन क्लास्व में अभी तक हमने एक से सो तक अंक पड़े और आपने काम भी खरा होगा एक से सो तक की गिंतिया आपने क्या करी होगी लिखी होगी ना आप सब बहुत अच्छे बच्चे इसलिए आप सबी क्या है कोपी में काम करते हैं अब देखिए हमें क्या करना है किताब दीजी आप अब किताब में देखिए आपके अभ्यासकारे हैं और उसमें अभ्यासकारे में आपको देखना है कि क्या करना है आपको अभ्यासकारे में यह देखना है कि हमें इकाई धाय का ग्यान है या नहीं है देखे जो पहले सान पर जैसे मैंने यह लिखा दो रेक दो रेक को क्या बोलेंगे हम 21 बोलेंगे अब जो पहला अंख है उसे हम क्या बोलेंगे इकाई बोलेंगे और जो दूसरा आंख है दाही बोले, एकाई के बाद क्या आता है, दाही आता है, एकाई के बाद क्या आता है, दाही आता है, तो हमारा अब क्या काम है, अब बहास कारे में यही काम है, कि हमें एकाई और दाही की पेचान होनी चाहिए, ठीक है, अब देखी, एकाई और दाह को हम केसे पेचानेंगे देखिए मैं परिवाशा लिखते हूं आपको उसको पढ़ना भी है और लिखना भी है दस इकाई कि दस इकाईयो को एक दाहाई केहते हैं यानि जो दस अंक आ जाते हैं अभी देखो अभी बताऊंगे उधारन से केसे देखिए समझ में आया यानि दस इकाईयो को एक दाही केते हैं कैसे इकाई के अंक कोन से होते हैं सबसे पहले यह देखिए इकाई का अंक एकाई काई कोन सा जीरो से सचाट है जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और दस दस में क्या हुआ दो आंक आ गए तो एकाई में मैंने आपको क्या बोला जहाँ पर एक अंक आता है वही हमारी काई होती, इन सब में क्या है, ये एक है, ये भी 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 एक है, ये सब क्या है, एक एक डिजिट है, यानि एक एक अंक है, तो ये क्या है हें हमारे काई के अंक हैं आप सब जानते हैं ना एक से दस सा गिंती बोलना बोलीमें साथ जीरो एक दो तीन चार पांठ छे शान आठ और नुम यह सब क्या है हमारे काई के अंक है अब यह क्या बोल रहा है दस कईयों को एक दहाई कहते यारी कि दस कईयों को एक दहाई कहते हैं इन सबको अगर हम गिनेंगे तो कितने अंक हो रहे हैं अब दहाई का अंक देखिए दहाई का अंक ठीक है दहाई का अंक कहां से शुरू है दस कितने अंक हुए एकाई और धाई कहां से शुरू हुआ य के दस ही कायों से यानी कि य काय ओः ठीक है पहला एंग किया ही कई दूरा अंक क्या है दाई दोंग मिलते हैं जहां वहां पर क्या होता है नहीं दोंग घचिस होता है कैसे एकाई और धाई ठीक है इसी प्रकार, तीन और दो को हम क्या बोलेंगे, बत्तिस बोलेंगे, तीन दो को हम क्या बोलते हैं, बत्तिस बोलते हैं, तीन और दो को बत्तिस बोलते हैं, यानि कि दो क्या है, एकाई है, तीन क्या है, दाई है, तीन और दो, एकाई और धाई को मिल इसे प्रकार देखें, साथ और पांच को क्या बोलेंगे, साथ और पांच को हम पे चत्तर बोलते हैं, इसे प्रकार अगर हम आगे बढ़ते हैं, आट और पांच क्या है, पिच्चे असी है, तो ये क्या है, इनमें सम्में क्या है, काई धाई, काई धाई, काई धाई, काई ध लेंगे हम इकाई जहां पर दो ऊंक दिखाई दे रहे हैं उनको हम क्या भोलेंगे दाही के अंक बोलेंगे अब शबता है तो diesen नू पर खतम होता है उसे प्रकारी МУर्चाय को आदी के और न२ पर है हमने किते अंकों की बात करी दो अंकों की तो इसका कोई काम नहीं है इसको हटा दे इसलिए दो अंकों का ही काम ले लास्ट क्या है नो नो निन्यार्ण नभी है एक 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 दाए का अंक क्या दो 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 यानि कि क्या एक एक में एक और दाए में क्या दो अंक जैसे ही हमारा तीन आःक आते ही उसको हम बोलते हैं सेखड़े अंक। कि यानि कई द यानि दही तो हमें पता होना चाहिए कहकंक क्या है और कि पर अब बाइद जेम और 3 ते रहना है एक और तिन तेरा पर अभ्यासकारे दिया गया है तो हम क्या करेंगे इब अभ्यासकारे करेंगे सावल नमबर देखिए इसका पहला सवल देखिए अभ्यास कारे में क्या नेमन लिखित नेम लिखित संख्याओं को संख्याओं को दहाई और इकाई में लिखिये मैंने अभी आपको समझाया था ने दहाई और इकाई किस प्रकार से लिखना है कुछ अंक दे रहा है उसमें से दहाई और इकाई छाटनियम में देखिए ये हमें कुछ आंक दिखाई दिये हैं देराना में आंक अब इसमें से हमें क्या करना है इकाई और धाई लिखनी है एक तरफ हम क्या करते हैं इकाई लिखते हैं और दूसरी तरफ हम क्या करते हैं दहाई लिखते हैं ठीक है अब हमें इसमें इकाई वाले आंक लिखने हैं और एक साइट दहाई वाले आंक लिखने हैं एक उच्छे, एक उच्छे को हम क्या बोलेंगे, सोले बोलेंगे, दो और आट को क्या बोलेंगे, इधर क्या बोलेंगे, देखे, इक आएक आंग, मैंने क्या बोला पहले, इक आएक आंग, फिर धाएक आंग, उल्टा लिख दिया, इधर क्या करेंगे पहले इकाई कर देते फिर दाई कर दे फिर लिखते यहाँ पर क्या करेंगे हम इकाई कांग लिख लेंगे ठीक है यहाँ क्या करेंगे दाई कांग लिखेंगे ठीक है अब देखिए मैंने भी आपको समझाया न कि पहला अंक क्या है इकाई का और पहला क् इकाई और एक क्या है दाहाई इसे प्रकार आठ क्या है इकाई और दो क्या है दाहाई इसे प्रकार पांच क्या है इकाई और चार क्या है दाहाई नो क्या है इकाई और पांच क्या है दाहाई इसे प्रकार जिरो क्या है इकाई छे क्या है दाहाई साथ क्या है स्वरी दो क्य क्या है, इकाई साथ क्या है, दहाई आठ क्या है, इकाई आठ क्या है, दहाई दो क्या है, इकाई नो क्या है, दहाई आठ क्या है, इकाई नो क्या है, दहाई चार क्या है, इकाई आठ क्या है, दहाई आप सब भी को समझ में आया होगा ने मैंने क्या करा इसमें एक साइड मुझे इकाई और एक साइड मुझे दाहाई लिखना है क्या बोल रहा है निमल के संख्याओ को दाहाई और इकाई में लिखिए सबसे पहले मैंने इधर इकाई करा फिर दाहाई करा यानि जैसे मैंने लिका सोला तो ये क्या बताया था मैंने पहला आंग इकाई दूसरा आंग क्या बताया था मैंने आपको दाहाई तो इसी प्रकार मेरे को इकाई वाले आंग तो ये मिले और दाहाई वाले आंग ये मिले इकाई में देखें सोला आया तो इधर वाला आंग ह ना वो हमारा इकाई है और इधर वाला अंग क्या है हमारा दाही तो इकाई कांग क्या छे दाही कांग क्या एक इसी प्रकार दो और आठ में 28 28 में 8 8 गया है इकाई कांग 2 क्या है दाही कांग 4 पांच क्या है पेतालिस पेतालिस में 5 क्या है इकाई कांग 4 क्या है दाही कांग पांच और नौ, उनसट, उनसट में नो क्या है, इकाइकांग, पांच क्या है, दाहिकांग, छे जिरो, साथ, साथ में जिरो क्या है, इकाइकांग, छे क्या है, दाहिकांग, साथ और दो, बहत्तर, बहत्तर में दो क्या है, इकाइकांग, साथ क्या है, दाहिकांग, आठ और और दूसरा आठ क्या है दाहई कांग इसी प्रकार 9 और 2 क्या है बार्णबे और 2 क्या है इसके अंदर 2 क्या है एक और 9 क्या है नो क्या है दाहई 9, 8, 98, 8 क्या है, इकाई कांग, 9 क्या है, दाहिकांग, 8, 4, 84, 84, 4 क्या है, इकाई कांग, 8 क्या है, दाहिकांग, आप सभी को समझ में आया होगा कि हमें इकाई किस तरीके से लिखना है और दाहि किस तरीके से लिखना है, यह हमें समझ में आना चाहिए अब हम देखते हैं इकाई औ धाई के वाले आंक कैसे जोनने हैं ठीक है आपको इकाई औ धाई लिखना आया होगा जहां पर जो इधर वाले आंक होते हैं ना वो सारे इकाई के फिर इकाई मैंने क्या बताया था आपको सबसे पहले इकाई आता है फिर उसके बाद क्या आता ह दाहाई दाहाई के बाद क्या सेकड़ा ठीक है यह हमारा करम होता फिर हजार यह हमारा क्या एकाई धाई सेकड़ा हजार यह हमारा क्या होता है बोलने का करम होता है तो मैंने एकाई के अंक सारे इदर लिख दिये और दाहाई के अंक इदर लिख दिये अगला सवल देखिए अब भी तो अंक दिये हुए थे, अंको इकाई धाई में लिखने आनता, अब हमें इकाई धाई देगा, उसके अंक लिखने हैं, देखिए कैसे, फिर अंतर आपको समझ में आएगा, निम्न लिखित धाई और इकाई को जोड़ कर लिखिए, दूसरा सवाल क्या है, निम्न लिखित दहाई और इकाई को क्या करना है, जोड़ कर लिखना है, जोड़ कर लिखिये ठीक है हमें ये सवाल दे रहा है दहाई और एकई देगा उसको क्या करना है जोड़ना है क्या करना है उसे जोड़ना है तो दो क्या है हमारा दहाई दो क्या है हमारा दहाई ठीक है फिपलस इसमें क्या बोल रहा है थी वो क्या है इकाई है अब हमें क्या करना है यहाँ पर लिखना है इसी प्रकार पांच क्या है हमारा दहाई फिर आठ क्या है हमारा इकाई आठ क्या है हमारा इकाई इसी प्रकार आगे देखिए साथ क्या हमारा दहाई चार क्या हमारा इकाई काउंक इसी प्रकार आगे देखिए साथ क्या हमारा इकाई इसी प्रकार आगे देखिए पांच क्या हमारा दहाई पांच क्या हमारा दहाई पांच दहाई ठीक है फिर आठ क्या हमारा इकाई फिर छे क्या है दहाई और दो क्या है इकाई एक क्या है दहाई और नो क्या है इकाई आठ क्या है दहाई और आठ क्या है इकाई नो दहाई फिर नो इकाई आठ दहाई और नो क्या है इकाई देखिए अभी तक हमने इकाई और दहाई करा ठीक है इकाई और दहाई करा उसमें हमें पता होना चाहिए एकाई के इदर लिखने हैं और दाई के इदर लिखने हैं सबसे पहले तीन ये क्या है हमारा एकाई फिर क्या है दो दो क्या है दाई दो और तीन क्या हुआ तेविस हुआ इसको हमें जोड़ कर लिखना है ना दो और तीन हमें क्या निकालना है दो और तीन निकाल लिए तो क हुआ introduced interests नहीं जोड़ना है कि हमें दो और तीन को plus करना है तो पांच हुआ वह नहीं करना है हमें आंक दे रही है 11 सिंगल और दाय का सिंगल इन थोनों को जोड़कर हमें लिख न है कि इसी प्रकार 5 करना है और 8 करना है कहे क्या 8 कि दाय क्या पांच, पांच और आठ अठावन, इसी प्रकार ये क्या है, चार है, ये क्या है, साथ है, साथ और चार, साथ और चार, चोहत्तर, इसी प्रकार इका एका अंख्या है, नो, और दाएका अंख्या है, चार है, चार और नो, उन्चास, इका एका अंख्या, आठ, दाएका अंख पांच पांच और आट अठावन इसी प्रकार 11 कांच्या में दो क्या होता है उन्नीस होता है इकाई का आंग क्या? आठ, धाई का आंग क्या? आठ, आठ और आठ, आठ और आठ को क्या बोलेंगे हम? 88 बोलेंगे, इसे प्रकार इधर आईए, 9, 9 क्या है? इकाई का आंग, फिर आगे 9 क्या है? दाई का आंक और नो नो कितना हुआ निन्या नवे क्या हुआ निन्या नवे इकाई का आंक नो धाई का आंक आठ आठ और नो नवासी हुआ आपको एकाई किस तरीके से निकालना है, धाई किस तरीके से निकालना है, एकाई और धाई को अगर हम जोडते हैं, तो किस परकार से जोडेंगे, यह आपको आना चाहिए, ठीक है, आप सभी को एकाई और धाई समझ में आया होगा, यह अभ्यासकारे पूरा हुआ, पहला औ अब देखिए आपका पेज नमबर आप निकाले किताब का कौन सा आपको निकालना है ग्यारवा कौन सा निकालना है ग्यारवा नेमन लिखित अंको को शब्दो में लिखिए ठीक है आपको कुछ चांक देगा उसको क्या करना है लिखना है क्या करना है लिखना है पहले मैं लिख देती हूँ फिर आपन बोल के लिखेंगे देखिए पहला क्या है सबी को पता है क्या है आठ क्या है ये आठ आम आमार की मांतरा आ और फिर ठ ये क्या है हमें शब्दो में लिखने आठ एक और दो को क्या बोलते हैं हम एक और दो को बारह बूलतै बे फिर आदना प्र चांक प्र चांक बोलेंगे उन्नीस क्या बोलेंगे उन्नीस उ फिर आदना फिर पूराना फिर बड़ी की मातरा और फिर स क्या हुआ उन्नीस तीनों दो को क्या बोलेंगे हम बत्तीस तीनों दो को क्या बोलेंगे बत्तीस बा फिर आदात फिर पूरात फिर बड़ी की मातरा बत्तीस इसे परकार पांच तो साथ को क्या बोलेंगें सब्तावन च we नहत्तर क्या आता हैं उनहत्तर उपिर है फिर आदा पूरा आए फिर नहें उनहत्तर इसी प्रकार आठ पांच को क्या बोलेंगे हम पिच्च आसी बोलेंगे प फिर एकी मात्रा फिच्च फिर आकी मात्रा फिसी पिच्च आसी इसे प्रकार नोर्दों को क्या बोलेंगे बाण नवे ब फिर आकी मात्रा फिर ना फिर वे में एकी मात्रा बाण नवे नो नो को क्या बोलेंगे हमें इस प्रकार से अंकों को क्या करना है शब्दों में लिखना है ठीक है इसी प्रकार से हमने शब्दों में लिख दिया है अब आपको पेज नंबर 11 में मलत किताब में क्या करना है आपको पेज नंबर 11 निकालना है ठीक है पेज नमबर कितना निकालना है आपको, ग्यारा निकालना है, उसमें अभ्यासकारे दिया हुआ है, आदे सवाल में ने करा दी, आदे सवाल आपके पास किताब में यहाँ पर बखाया है, ठीक है, तो आपको सवाल नमबर एक और दो, काई में करना है, किताब में करना है, ठी उल्टी गिंती लिखनी है कितनी सो से एक सो से एक उल्टी गिंती लिखनी है यह क्या है आपका घर का काम किताब में भी करना है और कोपी में भी करना है उल्टी गिंती कैसे लिखेंगे सो फिर क्याएगा नन्यान में फिर क्याएगा अठ्यानवे फिर क्याएगा शत्यानवे हमें इस प्रकार से उल्टी गिंती लिखनी है, आप कोई काई और धाई समझ में आया होगा किस तरीके से करना है और अंको को शब्दों में और शब्दों को अंको में लिखना है, मेरा पड़ाया हुआ, आप सभी को समझ में आया होगा, धन्यवाद